हरा हर महादेव दोस्तो कैसे हैं आप सब स्वागत है आपका एक और नई वीडियो में दोस्तो आज हूँ मैं रामिश्वरम धाम में जो की 12 जोत्रिलिंगों में से एक है और 4 धामों में से भी एक धाम है दोस्तो अगर आप लोग रामिष्वरम आना चाहते हैं तो इस वीडियो को जरूर देखिएगा इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि आप रामिष्वरम कैसे आएं रामिश्रम में आप कहां रुख सकते हैं और रामिश्रम मंदिर में आप दर्शन कैसे करेंगे खाने के लिए क्या क्या ओप्सन है सारा कुछ जानेंगे हम लोग इस वीडियो में तो चलिए वीडियो को सुरू करते हैं दोस्तो सबसे पहले जान लेते हैं कि रामिस्वरम कैसे आएं दोस्तो रामिस्वरम आने की लिए तीन शाधन है टेर्न बस और फ्लाइट। दोस्तो अगर आप ट्रेन से आना चाहते हैं तो रामिस्वरम ही रेलवे स्टेशन है अगर आपको डारेक्ट ट्रेन रामिस्वरम के लिए आपके सहर से नहीं मिल लई है तो आप सबसे पहले मदुराई रेलवे स्टेशन आ सकते हैं जो कि रामिस्वरम की सबसे पास है आप म मदुराई से आप रामिश्रम आ सकते हैं क्योंकि कोई भी डारेक्ट बस रामिश्रम के लिए नहीं आती है दुस्तो अब बात कर लेते हैं तीसरे ओप्सन की जो की है फ्लाइट दुस्तो अगर आप फ्लाइट से आना चाहते हैं तो रामिश्रम का सबसे जो नस्दी की एरप है वो है मद्राई एरपोर्ट और अब सबसे पहले आप अपने सहर से फ्लाइड लेकर मद्राई एरपोर्ट आए उसके बाद एरपोर्ट से आप बस लेकर रामिश्रम आ कुछते हैं जोस्तों अब हम लोग रामिश्रम आच चुकिए हैं अब बात करते हैं कि रामिश्रम में रुकने के लिए क्या वजता है दोस्तों यहाँ पर कई प्राइवेट होटल हैं मंदीर यहाँ पास ही कई आपको होटल मिल आई हैं वहाँ पर भी आप रख सकते हैं दोस्तों यहां का जो मुख्य मंदिर है उसका नाम है रामनाथ स्वामी मंदिर परешь मंदिर के चार दुखार है इस्ट वेश्ट नॉर्थ एंड साउथ गेट दोस्तों यह जो आप सामने देख रहे यह है वेस्ट का इंट्रेंस गेट लेकिन हम जाएंगे इस्ट गेट से जो कि बेव बंगल की तरफ खुलता है समुद्र की तरफ जो कि मुख्धवार है मंदिर का दोस्तों मंदिर में जाने से पहले हम λोग चल लाज हैं समुद्र की तरफ जिसको अगनी तीर्थम भी कहते हैं क्योंकि वहीं परिष्णान करके ही मंदिर के अंदर दर्शन हम दोग कर सकते हैं दोस्तों यह है अगनी तीर्थम यहां के मानिता है कि यहां परिष्णान करने से आपके सारे पाप दोल जाते हैं दोस्तों मंदिर में दर्शन करने के लिए आपको एक जोड़ी कपड़े शाथ में अवस से ले जाना होगा क्योंकि यहां के मानिता है कि सबसे पहले आप अगनी तीर्थम में इस्नान करिए अगनी तीर्थम में इस्नान करने के बाद मंदिर में 12 कुएं हैं जिसमें कि आपको इस्नान करना होता है जिसकी एक परची कटती है 25 रुपए की वो चाहे आप यहीं से कई शादू लोग खड़े रहते हैं वहां से कटा सकते हैं नहीं तो आप मंदिर में अंदर जाके वहां से आप परची कटा लिजे उसके बाद परची कटाने के बाद वहां पर आपको 12 कुएं के पास ले जाते हैं कुएं के पास सेवा खड़े रहते हैं जो आपके उपर बाल्टी से पानी डालते हैं दोस्तो यहां की कुएं का जो पानी होता है बहुत ही पवित्र और सच होता दोस्तों, 22 कुवों में इसनान करने के बाद आप कपड़े चेंज करेंगे, उसके बाद ही आप मुखे गर्बुरा में जाकर बोले नात की दर्शन कर सकते हैं दोस्तों दोस्तो आप सभी को बता दें कि भगवान स्री राम ने यहीं पर बैट कर जो सीवलिंग है बोलेनात का उनसे प्रात्ना की थी रामड पर विजय पानी की दोस्तो भारत के उत्तर में कासी की जो मानेता है वही दच्छड में रामेशुरम मंदिर की भी है इस मंदिर की एक मानेता या भी है कि रामड जो था वा भी भगवान भोलेनात का बहुत बड़ा भक्त था इसलिए स्री राम को रामड वद के पस्चात बहुत खेद हुआ था ब्रह्म भत्तर के पाप के प्राश्चित के लिए भगवान राम ने अगनी तिर्थम में स्नान किया था उसके बाद उन्होंने स्विलिंग की पूजा भी की थी दोस्तो मंदिर जो है वो 15 एकड की लेंड में बना हुआ है और मंदिर का जो कोरिडोर है पिलर्स है वाल्स है और गोपुरम है इन सब के आर्टे के लिए भी मंदिर बहुत ज़्यादा प्रसिद्ध है दोस्तो इस मंदिर में कोरिडोर जो है वो चारो तरब बना हुआ है जिसमें की लगभग 1212 पिलर्स है दोस्तो मंदिर के अंदर वीडियोग्राफिय और फोटोग्राफिय लाओ नहीं है तो हम आपको अंदर का नजारा नहीं दिखा पाएंगे दोस्तो मंदिर परिसर में दो सिलिंग है एक जो हन्मान जी कैलास परवस से लेकर आये थे और दूसरा जो सीता माता ने रेज से बनाया था दोस्तो जो भारत का सबसे बड़ा कोरिडोर है वो रामिश्वरम मंदिर का ही है दोस्तो इस वीडियो को हम यहीं समाप्त करते हैं वीडियो अच्छे लगी हो तो वीडियो को लाइक करें सेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें मिलते हैं अगली वीडियो में तब तक के लिए जैहिंग जै भारत